नमस्कार दोस्तों, मैं अंशुल, मैं आप सभी का अपने चैनल Tech and Target पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा important होने वाला है। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है TCS NQT की डेट अनाउंस हो चुकी है एंड आप सभी के बहुत मेजर डाउट यही है, मैं हर जगह देख रहा हूं कि सर प्रिपरेशन कैसे करनी है, बट उससे पहले मुझे ये लगा प्रिपरेशन से पहले आपको ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अपडेटेड टेस्ट पैटर्न क्या रहने वाला है एंड अपडेटेड syllabus क्या होगा, क्योंकि पहली बार आप, आप TCS में सेलेक्ट हो सकते हो विदाउट प्रोग्रामिंग। अगर मैं लास्ट ईयर की बात करता हूं तो अगर आपको TCS के निंजा रोल के लिए भी सेलेक्ट होना होता था तो उसके लिए आपको प्रोग्रामिंग आनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी। आपको अपने टेस्ट में दो कोडिंग क्वेश्चन मिलते थे, बट इस बार आपको एक भी कोडिंग क्वेश्चन करने की ज़रूरत नहीं है अगर आपको TCS निंजा रोल क्रैक करना है। हाँ दोस्तों, इस बार TCS NQT दो रोल के लिए अनाउंस हुआ है, that is ninja as well as digital. तो मैं इस वीडियो में आपको updated test pattern as well as, as well as syllabus बताऊंगा, साथ ही साथ कुछ important डिटेल्स बताऊंगा जो कि टेस्ट से रिलेटेड बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होने वाली है। तो मेक श्योर आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और मेरा एक छोटा सा Target पूरा ज़रूर कीजिएगा। इस वीडियो पर हम 600 लाइक्स का Target रख रहे हैं और जैसे ये लाइक Target पूरा होता है, अगर आपकी और कोई नीड होती है TCS NQT से रिलेटेड तो वो भी हम अपने चैनल पर जल्दी से जल्दी अपलोड करेंगे। अगर आपको प्रिपरेशन मटेरियल चाहिए या फिर ये जानना है कि कैसे सर TCS NQT के लिए प्रिपेयर भी करना है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। मैं आपको अपनी स्क्रीन पर लेकर चलता हूं और हर एक चीज़ इन डिटेल बताता हूं। तो दोस्तों सबसे पहले TCS हायरिंग करने वाली है दो रोल के लिए, जिसमें से पहला रोल है निंजा रोल, जिसमें दोस्तों पैकेज आपको 3.6 LPA तक का मिलने वाला है। डिजिटल रोल की बात करता हूं तो दोस्तों यहां से आप 7.5 LPA तक का पैकेज बड़ी आसानी से ग्रैब अप कर सकते हो। फिर दोस्तों कुछ TCS के टेस्ट फीचर्स हैं, उससे पहले मैं आप सभी को बता देता हूं, अगर आपने TCS के लिए रजिस्टर नहीं किया है NQT 2023 के लिए तो मेक श्योर रजिस्टर भी जरूर की, रजिस्टर जरूर कर दीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो टेस्ट के फीचर्स की बात करता हूं तो इसमें सबसे पहला टेस्ट फीचर मैं आपको बता देता हूं, TCS में अब इंटीग्रेटेड टेस्ट पैटर्न स्टार्ट हो गया है। TCS NQT will be an integrated test consisting of two sections. यहाँ दोस्तों आपको दो सेक्शन मिलेंगे, पहला जिसमें से होने वाला है फाउंडेशन, फिर दोस्तों होने वाला है एडवांस। ठीक है, अगर मैं नेक्स्ट चलता हूं, all candidates will be required to appear for both the sections of the TCS NQT in order to eligible for the interview. अब मैं आपको बताऊंगा कि दोनों के लिए कैसे अप्लाई करना है। बहुत लोग, बहुत लोगों का ये भी डाउट था कि सर क्या हमें सिर्फ पार्ट ए अटेम्प्ट करना है या फिर दोस्तों क्या फिर सर हमें सिर्फ और सिर्फ पार्ट बी अटेम्प्ट करना है, तो इसके बारे में भी मैं आपको इन डिटेल बताऊंगा। बट रूल्स के अकॉर्डिंग अभी आपको दोनों अटेम्प्ट करने हैं।
ठीक है, थर्ड पर आते हैं, based on the test performance candidate will be shortlisted for either digital और निंजा इंटरव्यूज। इसके लिए सेलेक्ट कैसे होंगे तो इसके बारे में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा, टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। बस हाँ यार, वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि काफी ज्यादा मेहनत लगी है पीपीटी बनाने में, हर एक इंफॉर्मेशन आप सभी के लिए कलेक्ट करने में। TCS NQT for this year can be taken in centre और remote. Please note no further changes would be permitted once the above section is done. दोस्तों देखिए, जब आप tcs का एप्लीकेशन फॉर्म भरोगे तो उसमें वो पूछेंगे इन सेंटर या रिमोट। अगर आप एप्लीकेशन फॉर्म में इन सेंटर भर देते हो तो बाद में वो चेंज नहीं होगा, अगर आप वो रिमोट भर देते हो तो बाद में चेंज नहीं होगा। Remote means work from home. Work from home का मैं कुछ डिसएडवांटेजेस बता देता हूं। जैसा कि आप सभी को पता है tcs के जो सर्वर्स होते हैं वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं होते। एग्जाम देते समय आप सभी को प्रॉब्लम आ सकती है एंड उसके जिम्मेदार आप लोग होते हो। बट हाँ, अगर आप टेस्ट इन सेंटर देते हो तो वहां इंटरनेट इशू, सर्वर का इशू, सारी जिम्मेदारी tcs की होती है, तो वहां कहीं ना कहीं आपको ये एडवांटेज मिल जाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अपडेटेड exam pattern. बट इस पॉइंट को मैं जरूर समझाऊंगा कि यहां इन्होंने लिख रखा है all candidates will be required to appear for both the sections of the TCS NQT in order to be eligible for the interviews. दोस्तों यहां tcs ने ना पार्ट ए और पार्ट बी डिवाइड कर रखा है। सपोज करो पार्ट ए में ऑलमोस्ट चार चीजें आ रही हैं। पहला है ट्रेट्स जो कि बहुत ही इजी होगा, numerical ability, most asked questions, verbal ability and reasoning ability, ठीक है। फिर पार्ट बी की बात करता हूं, यहाँ सब कुछ एडवांस होगा जिसका लेवल थोड़ा सा स्लाइटली डिफिकल्ट होगा, जिसमें आपकी advance quantitative, quantitative is equal to numerical ability only. Advance की बात करता हूं तो reasoning ability and advance coding आने वाली है अगर आपको 7.5 का पैकेज चाहिए। सपोज करिए मैं पार्ट ए के लिए बैठ रहा हूं, अपने टेस्ट के लिए बैठा, अगर मैं पार्ट ए में ही अच्छा परफॉर्म नहीं करूंगा तो शायद मैं एलिमिनेट हो जाऊंगा। ऐसा इन्होंने यहाँ कुछ मेंशन नहीं कर रखा, मैं फिर से बता देता हूं क्योंकि ये चीज बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स पर बता रखी है। अब मैं आपको मेन चीज बता देता हूं, आपका जो टेस्ट होगा उसमें आपको पार्ट ए और पार्ट बी दोनों देना है, ठीक है। अगर आपकी परफॉर्मेंस ऑन टेस्ट, अगर टेस्ट में जो आप दोनों टेस्ट दोगे पार्ट ए और पार्ट बी, पार्ट ए अगर आप बहुत अच्छे से परफॉर्म करोगे और सपोज करो part A plus part B, ठीक है, ये आपने बहुत अच्छे से परफॉर्म करा part A, but part B में आपकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं हुई तो आप एलिजिबल हो जाओगे निंजा रोल के इंटरव्यू के लिए, ठीक है। बट अगर आपकी performance part A as well as part B में बहुत ही ज्यादा अच्छी होगी, पार्ट बी की मैं परफॉर्मेंस बता देता हूं जिसका मेजर कंट्रीब्यूशन होने वाला है प्रोग्रामिंग में, तो अगर आपका पार्ट ए और पार्ट बी में दोनों में परफॉर्मेंस अच्छी होगी तो दोस्तों आप सेलेक्ट हो जाओगे डिजिटल इंटरव्यू के लिए। एंड जिस स्टूडेंट की पार्ट ए पार्ट बी में दोनों में ही परफॉर्मेंस अच्छी नहीं होगी उसका दोस्तों कहीं ना कहीं सिलेक्शन रुक जाएगा, that is ही और she will not be eligible for the interview. तो दोस्तों इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा, अगर आपकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं होगी तो आप इंटरव्यू के लिए ही एलिजिबल नहीं होंगे। बट हाँ, अगर आपकी पार्ट ए पार्ट बी दोनों में मिला के परफॉर्मेंस अच्छी है, एवरेज है, तो दोस्तों आप निंजा रोल के लिए एलिजिबल होने वाले हो। अगर पार्ट ए और पार्ट बी में बहुत ही ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस है आपकी, लगता है कि आपने प्रोग्रामिंग क्वेश्चंस भी कर लिए, तो दोस्तों आप डायरेक्टली डिजिटल के लिए अप्लाई होने वाले हो। आगे बढ़ते हैं दोस्तों TCS exam एक्चुअल इंटरफेस। दोस्तों ये एक्चुअल इंटरफेस आपको TCS की वेबसाइट पर भी मिल जाएगा, ये फोटो, साथ ही साथ गूगल पर भी मिल जाएगा। दोस्तों ये आपको इंटरफेस देखने को मिलता है। यहाँ दोस्तों question paper, instructions, useful data, यहाँ दोस्तों आपके नंबर ऑफ क्वेश्चंस आते हैं, अटेम्प्टेड क्वेश्चंस आते हैं। साथ ही साथ दोस्तों TCS आपको एक फीचर देता है, अगर आपको कैलकुलेटर यूज करना है तो दोस्तों आप ये जैसे ही इस पर क्लिक करोगे तो दोस्तों आपकी स्क्रीन के सामने कैलकुलेटर आ जाता है। तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छा फीचर है। तो आप देख सकते हो TCS का एक्चुअल एग्जाम इंटरफेस है जो कि मुझे TCS की वेबसाइट से ही मिला है। इंपॉर्टेंट डिटेल्स के ऊपर बढ़ते हैं। अगर अभी तक वीडियो अच्छा लगा हो या फिर आप सभी का कोई भी डाउट हो तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और अगर प्रिपरेशन मटेरियल चाहिए हो तो वो अभी से बता दीजिए यार, क्योंकि हम अपनी तैयारी अभी से स्टार्ट कर देंगे। इंपॉर्टेंट डिटेल्स की बात करता हूं तो दोस्तों पूरे के पूरे टेस्ट में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होने वाली है। Section, uh, section switching is not allowed, that is you cannot move to part B until and unless you solve part A. तो दोस्तों जब तक आप पार्ट ए सॉल्व नहीं करोगे आप पार्ट बी पर नहीं पहुंचोगे, जब तक आप नॉर्मल क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाओगे आप एडवांस क्वेश्चंस पर नहीं पहुंच पाओगे। That is switching between the sections is not allowed. अगर मैं बात करता हूं इंटरसेक्शन की, इंटरसेक्शन की होता है जैसे कि पार्ट ए में न्यूमेरिकल भी है, वर्बल भी है। अब आप न्यूमेरिकल से वर्बल में नहीं जा सकते, पहले आपको सारे के सारे क्वेश्चंस न्यूमेरिकल एबिलिटी के करने होंगे, समझ रहे हो ना। Even intersection is not allowed, that is within the part A you can not move to verbal ability section until and unless you solve numerical ability section, समझ रहे हो ना। पहले आपको न्यूमेरिकल एबिलिटी के सारे क्वेश्चंस करने होंगे, उसी के बाद आप वर्बल एबिलिटी के सेक्शन पर पहुंचोगे, ठीक है।
बट दोस्तों question switching is allowed, that is you can jump from question 2 to question 4 without solving question 3। अब यार मेरे को ना 4-5 क्वेश्चन दे रखे हैं, ठीक है, 2 है, 3 है, 4 है, 5 है, मेरे को 2 आता है, थर्ड वाला नहीं आता, तो मुझे थर्ड वाला स्विच करना है, थर्ड वाले में मुझे टाइम वेस्ट नहीं करना, तो मैं डायरेक्टली फोर्थ वाले क्वेश्चन पर जा सकता हूं। तो मेरे को ये लाइबिलिटी मिलेगी कि मैं क्वेश्चंस को स्किप करता हूं, कर सकता हूं, क्वेश्चन के बीच में स्विच कर सकता हूं, मैं डायरेक्टली सेकंड क्वेश्चन से टेंथ क्वेश्चन पर भी जा सकता हूं, ठीक है। तो ये लाइबिलिटी मिल रही है, बट आप बिटवीन द सेक्शन स्विच नहीं कर सकते, एंड साथ ही साथ intersection is also not allowed. There will be an individual, there will be an invigilator also who will be watching you throughout the video of your exam. दोस्तों हर एक 20 स्टूडेंट्स के ग्रुप के लिए एक इन्विजिलेटर असाइंड होगा जो कि आपकी वीडियो देख रहा होगा। हाँ दोस्तों, प्लीज अगर आप चीटिंग करने के उसमें सोच रहे हो कि मेरे को सॉल्यूशंस मिल जाएंगे, यूट्यूब से मिल जाएंगे, टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएंगे, प्लीज इन सब चीजों को भूल जाओ। अब कंपनीज बहुत ही ज्यादा स्ट्रिक्ट हो गई है, मजाक नहीं कर रहा मैं, बिल्कुल भी मजाक नहीं कर रहा। इन चीजों को अब आप भूल जाओ कि चीटिंग नाम की कोई चीज हम कर पाएंगे या करोगे, यार तैयारी करो, चीटिंग से कुछ नहीं मिलेगा क्योंकि कंपनीज काफी ज्यादा स्ट्रिक्ट हो गई हैं। Video and audio will be monitored. हाँ दोस्तों, वीडियो और ऑडियो मॉनिटर्ड होगी। साथ ही साथ दोस्तों एक फिजिकली एक, अ, मींस स्टूडेंट या कोई एम्प्लॉय बैठा होगा जो कि आपको मॉनिटर कर रहा होगा। काफी सारी, अ, काफी सारी चीजें हो गई हैं, सारी कंपनीज ने अपने सिस्टम अमेजिंगली अच्छे से अच्छे कर दिए एंड मैं काफी खुश हूँ। अदरवाइज काफी सारे टेलीग्राम ग्रुप्स पर 1 लाख 2 लाख ग्रुप के जो ग्रुप बने हुए हैं मेंबर्स के, वहां बहुत सारी चीटिंग चल रही है। इवन आप अगर हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करते हो ना, वहां आपको सिर्फ हम, हम सॉल्यूशंस प्रोवाइड करते हैं। कौन से टेस्ट से पहले, टेस्ट से पहले ही आपको तैयारी करनी है। तो अगर आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है तो कर लीजिएगा, बट वहां चीटिंग नहीं होती यार। आप देख लीजिएगा, बहुत ही रेयर मिलेगा कि अगर कोई स्टूडेंट सॉल्यूशन भेजता भी है तो वो हम डिलीट मार देते हैं। तो एक बार टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा क्योंकि वहां भी हम काफी अमेजिंग अमेजिंग अपडेट्स देते रहते हैं। syllabus टॉपिक वाइज अगर मैं syllabus की बात करता हूं कि TCS में syllabus क्या होने वाला है, तो पहले numerical ability and advance quantitative ability के सेक्शन की बात करते हैं। दोस्तों advance as well as numerical का टॉपिक सेम होंगे बट डिफिकल्टी लेवल थोड़ा सा इंक्रीज डिक्रीज होगा, ठीक है। न्यूमेरिकल एबिलिटी के टॉपिक्स की बात करता हूं तो दोस्तों numbers, average, percentages, probability, profit and loss, ratio and proportion, time and work, time and distance, height and distance, clock and calendar, allegations and mixture, problems on HCF and LCM, permutations and combinations. Topics बहुत सारे हैं बट ये 13 टॉपिक सबसे ज्यादा मेन है। अगर आप इन टॉपिक्स की प्रिपरेशन कर लेते हो तो कहीं ना कहीं बड़ी आसान तरीके से निकाल लोगे। एंड जरूरी नहीं है कि आप हर एक टॉपिक को करो यार, हर एक टॉपिक का फॉर्मूला समझो, लॉजिक समझो, उसके बाद क्वेश्चंस अपने आप हो जाएंगे। तो ये थे न्यूमेरिकल एबिलिटी के। देखो यार टॉपिक्स दोनों के सेम है बट सिर्फ और सिर्फ डिफरेंस आएगा लेवल ऑफ डिफिकल्टी में।
आपको प्रिपरेशन वीडियो चाहिए हो तो जरूर बताइएगा, वहां हम रिसोर्सेज आपके साथ शेयर करने वाले हैं जहां से बहुत सारी एम्पल ऑफ प्रैक्टिस कर सकते हो। वर्बल एबिलिटी के सेक्शन की बात करता हूं तो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन सबसे ज्यादा main, sentence completion, synonyms and antonyms, spotting errors in sentence reorder, reasoning ability जो कि जिसमें सबसे ज्यादा क्वेश्चंस होते हैं एंड सबसे ज्यादा स्कोरिंग होता है, क्योंकि रीजनिंग एबिलिटी मेरा भी फेवरेट है और मैं समझता हूं आप सभी का भी फेवरेट है, क्योंकि इसके क्वेश्चंस बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व हो जाते हैं। दोस्तों यहां आपको blood relation, coding decoding, number series, syllogism, critical reasoning, sitting arrangement and word pattern and cube floating, cube folding मिलने वाले हैं। रिलेटेड क्वेश्चंस काफी ज्यादा इजी होते हैं। एडवांस कोडिंग सेक्शन की बात करता हूं दोस्तों, मेरी ना काफी सारे स्टूडेंट से बात हुई थी जिन्होंने TCS कोड बीटा दिया है, ऑन कैंपस दिया है, TCS ऑफ कैंपस दिया है, तो उनसे मेरी बात करने के बाद ही मैंने एडवांस कोडिंग सेक्शंस के टॉपिक को डिजाइन किया है। इसके जो चार से पांच टॉपिक्स हैं स्टार्टिंग के, पहले उन पर फोकस जरूर कीजिएगा क्योंकि वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्योंकि मैंने लिटरली स्टूडेंट से बात की, <clears throat> मैंने बाकी की वेबसाइट्स देखी, बाकी मींस बाकी लोगों की वीडियो देखी, उन्होंने अपनी वीडियोस में ट्रीज ग्राफ को काफी ज्यादा एम्फसाइज किया है। तो मैं बोलूंगा ट्रीज और ग्राफ पर जब तक ध्यान मत दीजिएगा जब तक आपका एरे नाम का एक टॉपिक होता है वो स्ट्रांग नहीं होता। टॉपिक्स की बात करता हूं तो दोस्तों मैथमेटिकल बेस्ड प्रॉब्लम्स आपको मिलेंगी, एरेज मिलेंगे, स्ट्रिंग्स मिलेंगी, matrix, searching and sorting and pattern printing. <coughs> दोस्तों ये जो टॉप सिक्स टॉपिक्स है ना, जब तक ये अच्छे से प्रिपेयर नहीं होते ना, बाकी के जो फाइव टॉपिक्स है seven eight nine ten, that is link list, recursion, dynamic programming, trees and binary search tree, इन पर मत जाना। आप कोई भी क्वेश्चन देख लीजिएगा, मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपको एरे पर मिलेंगे, स्ट्रिंग्स पर मिलेंगे, पैटर्न प्रिंटिंग पर मिलेंगे, सर्चिंग एंड सॉर्टिंग भी कहीं ना कहीं बहुत ही बाद में आता है, बट सबसे पहले array, string and pattern printing आता है। Matrix and mathematical based problems भी आपको देखने को मिलेंगे, बट प्लीज सबसे पहले आपको इन सिक्स टॉपिक्स पर फोकस करना है। उसके बाद आप पर टाइम है, आपको लगता है कि यार मेरे पास अभी प्रिपरेशन के लिए बहुत सारा टाइम है, तो उसके बाद आपको link list, recursion, dynamic programming, trees, binary search tree पर फोकस करना है। तो मेक श्योर अपनी प्रिपरेशन अभी से स्टार्ट कर दीजिएगा। रिसोर्सेज की कमी नहीं आएगी। टेलीग्राम चैनल, Instagram पर भी फॉलो कर दीजिएगा। Instagram पर भी आपको काफी अमेजिंग अपॉर्चुनिटीज भी हम शेयर करते रहते हैं। बाकी दोस्तों ये वीडियो तो हम यहीं एंड करेंगे, बट वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो पर हमने टारगेट रख रखा है सिक्स हंड्रेड लाइक्स का। साथ ही साथ दोस्तों TCS की जो हायरिंग है, अगर आपने अभी तक इसमें अप्लाई नहीं किया तो अप्लाई लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं समझता हूं मैंने updated exam pattern and syllabus दोनों चीजें इस वीडियो में बहुत अच्छे से इन डिटेल डिस्कस कर दिए हैं। कुछ टेस्ट के फीचर्स भी, जैसा कि आपको नेगेटिव मार्किंग नहीं मिलती, क्वेश्चन की स्विचिंग आपको अलाउड होती है, Section switching is not allowed. तो ये सब चीज़ें भी मैंने समझा दी हैं। तो होपफुली वीडियो यूजफुल रहा होगा। वीडियो यूजफुल रहा हो तो वीडियो को शेयर भी जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मैं जल्दी मिलता हूं अपनी नई वीडियो में अपने नए टेक अपडेट के साथ। जब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।